हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का दोबारा स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल pacemakers academy में। आज की इस वीडियो में हम लोग Phylum annelida के बारे में देखने वाले हैं, जो कि animal kingdom का एक पार्ट है। जैसा कि आप सभी को पता है, animal kingdom से पिछले कुछ सालों में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो क्या आ रहे हैं, डायरेक्ट ncert से ही आ रहे हैं, ठीक है। कि ncert किसी भी लाइन से जो किसी पॉइंट से जो डायरेक्ट क्वेश्चन उठकर आ जाता है, ठीक है। जैसे कि which of the following is true के फॉर्म में या फिर मैच द कॉलम के फॉर्म में, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग Phylum annelida के बारे में ncert में जो भी बातें दी गई हुई है, जो भी इन्फॉर्मेशन है, वो सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। इन एट लास्ट कुछ हम एग्जांपल्स देख लेंगे कि इस इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर इस मतलब एनालिडा के बारे में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ओके, सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। सो हम स्टार्ट करते हैं Phylum annelida, ठीक है। सो एनालिडा फाइलम सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इसकी सबसे बेसिक बात बेटा हैबिटेट्स के बारे में, ठीक है। कि सबसे पहली बात हैबिटेट ऑफ Phylum annelida, कि Phylum annelida के जो मेंबर्स होते हैं वो कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। ओके, सो Phylum annelida के जो मेंबर्स हैं वो दोनों टाइप के होते हैं, वो एक्वाटिक भी हो सकते हैं मतलब कि पानी में पाए जाते हैं, एंड वो टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं। ओके, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं मतलब कि ज़मीन पर पाए जाते हैं। ओके, अब एक्वाटिक में बेटा अपन आप सभी को पता है दो टाइप का वाटर हो सकता है, या तो क्या होगा मरीन वाटर होगा मतलब समुद्र वाला पानी, या फिर क्या होगा फ्रेश वाटर होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा Phylum annelida के जो मेंबर्स होते हैं वो एक्वाटिक होते हैं, दोनों टाइप के वाटर में पाए जाते हैं, वो मरीन भी हो, हो, भी हो सकते हैं या फिर फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म भी हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं किसकी, टेरेस्ट्रियल फॉर्म की। तो बेटा जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म होते हैं वो भी दो टाइप के होते हैं, या तो वो फ्री लिविंग होंगे मतलब कि अपनी लाइफ जो है इंडिपेंडेंटली स्पेंड करेंगे, या तो कभी-कभी ये पैरासिटिक भी हो सकते हैं मतलब कि ये किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर अपनी लाइफ स्पेंड करते हैं ना, पैरासाइट होते हैं मतलब परजीवी होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपने क्या देख लिया इनकी हैबिटेट के बारे में, ये कहाँ पर रहते हैं, एक्वाटिक भी हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं। एक्वाटिक में भी दोनों जगह पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं और मरीन वाटर में भी पाए जाते हैं। फिर अपने क्या देखा, टेरेस्ट-, टेरेस्ट्रियल का देखा बेटा अपन ने, तो टेरेस्ट्रियल में भी क्या होगा, ये दोनों टाइप के होंगे, फ्री लिविंग भी हो सकते हैं या फिर कभी-कभी क्या होता है ये sometime they are sometime parasites. Okay, so ये बेटा अपना पहला पॉइंट क्लियर हो गया। ओके, सो ये जो पहली इन्फॉर्मेशन है आप पढ़ सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, हैबिटेट दे मे बी एक्वाटिक और टेरेस्ट्रियल। एक्वाटिक होंगे तो मरीन हो सकते हैं या फिर फ्रेश वाटर के ऑर्गेनिज्म होंगे, और टेरेस्ट्रियल होंगे तो क्या होगा, फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और समटाइम्स कभी-कभी क्या होंगे पैरासिटिक फॉर्म भी शो करते हैं, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट हो गया। अब आगे आ जाओ बेटा दूसरे कुछ, कुछ पॉइंट्स के ऊपर।
सबसे पहला पॉइंट है बेटा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मतलब कि इनकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन का लेवल क्या है, ठीक है। हम देख चुके थे पॉरीफेरा में ओनली सेल्स पाई जाएगी, cellular level of organisation. Coelenterata में क्या होता है, टिश्यू पाया जाता है, इसलिए टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। वैसे ही बेटा जो एनेलिडा होता है उसमें क्या होगा, ऑर्गन सिस्टम्स पाए जाते हैं ना, मतलब इनकी बॉडी में अलग अलग वेरियस ऑर्गन सिस्टम्स होते हैं, इसलिए इनकी बॉडी में क्या होगा, organ system level of organisation present होगा। ओके, ये हो गया पहला पॉइंट। अब आ जाइए सेकंड पॉइंट के ऊपर बेटा, इन इनमें मेटामेरिज्म प्रेजेंट होता है, मेटा मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है इनकी बॉडी। अब इस वर्ड का मतलब क्या है, ध्यान दीजिए। एनालिड जो होते हैं इनकी बॉडी जो है सेगमेंट से बनी होती है, इनकी बॉडी क्या होती है, सेगमेंटेड होती है, मतलब कि इनकी बॉडी जो टुकड़ों से बनी होती है, ठीक है। अब मेटामेरिज्म क्या होता है वो हम देखते हैं, ठीक है बेटा। मेटामेरिज्म मतलब ये होता है कि ये जो सेगमेंट्स होते हैं, मान लो कि फॉर एग्जांपल ये कोई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है बेटा, ये कोई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ये देखो इसकी बॉडी इस टाइप से अलग अलग टाइप के सेगमेंट से मिलकर क्या हो रही है, ये इसके पैर वैर है, ठीक है, इस टाइप से क्या हो इसकी बॉडी बनी हुई है, ठीक है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन मतलब क्या होगा कि बॉडी जो है ऑर्गेनिज्म की बॉडी जो उसका शरीर जो है वो अलग अलग सेगमेंट्स सेगमेंट से मिलकर बना होता है, बहुत सारे सेगमेंट से मिलकर बना होता है, और इन सेगमेंट्स में क्या होता है, कुछ ऑर्गन का रिपीटेशन होता है। इन सेगमेंट्स में क्या होगा बेटा, कुछ ऑर्गन्स का क्या होता है, रिपीटेशन होता है। फॉर एग्जांपल मान लो कि ये एक सेगमेंट हो गया बेटा, तो इस सेगमेंट में मान लो कि हार्ट है, वैसे ही बेटा अगला सेगमेंट में इसमें भी हार्ट का रिपीटेशन होगा, इसमें भी क्या होगा, हार्ट का रिपीटेशन होगा। मतलब एग्जांपल दिया मैंने, ठीक है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन मतलब क्या होगा कि बॉडी जो है बहुत सारे सेगमेंट से मिलकर बनी होगी और इन सेगमेंट में बॉडी के किसी भी ऑर्गन या टिश्यू का क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है, मतलब कि वो ऑर्गन या टिश्यू क्या हो रहा है, इन सेगमेंट में क्या हो रहा है, बार बार रिपीट कर रहा है। इसी को अपन क्या बोलते हैं, मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोलते हैं। ओके, सो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि मेटामेरिज्म किस में प्रेजेंट होता है, तो आंसर क्या जाएगा, एनालिडा, ठीक है। सो ये हो गया मेटामेरिक सेगमेंटेशन इनमें प्रेजेंट होता है। मेटामेरिज्म मतलब क्या होगा कि बॉडी जो है वेरियस सेगमेंट से बनी होगी और इन सेगमेंट्स में क्या होगा, किसी भी ऑर्गन या टिश्यू का क्या होगा, रिपीटेशन होता है, ठीक है। सो ये हो गया मेटामेरिकल सेगमेंटेशन। नेक्स्ट पॉइंट बेटा, एनालिडा जो होते हैं इनकी बॉडी में सिलोम प्रेजेंट होती है, दैट्स वाई क्या होंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलोमेट। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब क्या होगा, इनकी बॉडी जो है तीन जर्म लेयर से मिलकर बनी होगी, एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड मीजोडर्म। इसके अलावा बेटा जो मीजोडर्म है उसमें एक कैविटी पाई जाती है, खाली जगह पाई जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिलोमेट, ठीक है। So annelida are metameric metamerically segmented होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं और सिलोमेट्स होते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट बेटा, अगला बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एनालिडा का नाम एनालिडा क्यों पड़ा, ठीक है, क्यों इसका नाम एनालिडा क्यों पड़ा, ठीक है। जैसे कि अपन ने फाइलम निडेरिया या सिलेंट्रेटा में देखा था कि उनका नाम निडेरिया क्यों पड़ा, क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर एक नीडोब्लास्ट नाम की सेल पाई जाती है, इसलिए उनको अपन क्या बोलते हैं, निडेरिया। वैसे ही बेटा phylum annelida जो है इनका नाम एनालिडा क्यों पड़ा, आइए हम देखते हैं।
डायग्राम से देखो जो कि एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है। ये डायग्राम है बेटा, ये डायग्राम देखो, ये डायग्राम में आपको, ये डायग्राम है बेटा हिरुडिनेरिया का। इस डायग्राम को आप देखिए, इस डायग्राम को देखकर आपको लग रहा है कि ये जो हिरुडिनेरिया है इसकी बॉडी क्या है, बहुत एक छोटी छोटी रिंग से बनी हुई है। छोटी छोटी क्या है बेटा, रिंग से बनी हुई है, ठीक है। तो जो एनेलिडा वर्ड है उसका मतलब होता है स्मॉल या लिटिल रिंग, छोटी रिंग, ठीक है। तो एनेलिडा के जितने भी मेंबर्स होते हैं बेटा उन सब की बॉडी क्या होती है, ऐसा लगता है कि इनकी बॉडी किससे, छोटी छोटी रिंग से मिलकर बनी हुई है, ओके। तो इसलिए इनका नाम क्या पड़ा, एनेलिडा पड़ा, क्योंकि इसके जो मेंबर्स होते हैं इनकी बॉडी जो रहेगी वो कैसी होती है बेटा, स्मॉल रिंग से बनी हुई बनी हुई होती है, ठीक है। इसलिए इनको अपन क्या बोलते हैं, एनेलिडा। आगे आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है। तो अपन ने तीन पॉइंट्स देख लिए अभी तक। ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है, मेटामेरिकल सेगमेंटेशन होता है, उसके अलावा इनका नाम एनेलिडा क्यों पड़ा। अगले पॉइंट के ऊपर आ जाओ बेटा, लोकोमोशन के लिए ध्यान दो बेटा। लोकोमोशन के लिए क्या होगा, इनमें सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है। जैसा कि आप सभी को पता है, हम हैं, ह्यूमंस है, ह्यूमंस लोकोमोशन क्यों कर पाते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी में क्या है, मसल्स है, ठीक है। मसल्स का क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है, इसके कारण ही हम क्या होते हैं, कोई भी किसी भी टाइप का मूवमेंट कर पाते हैं। वैसे ही बेटा एक जो एनेलिडा है, मान लो बेटा ये मैंने बनाया अर्थवॉर्म, ठीक है, ये मैंने क्या बना दिया है, अर्थवॉर्म बनाया है, ठीक है। अभी फील आ जाएगी थोड़ी, डायग्राम अच्छा बनाता हूँ मैं बेटा। कि मान लो ये क्या है, कोई अर्थवॉर्म है, ठीक है। तो क्या मतलब है लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल का, ठीक है बेटा। लॉन्गिट्यूडनल मतलब होता है, लॉन्गिट्यूडनल मतलब होता है बॉडी की लेंथ में, ठीक है। मतलब कि ऐसी मसल जो कि क्या होगी, बॉडी के लॉन्गिट्यूडनली अरेंज्ड होती है, उनको अपन क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है। और कुछ मसल्स क्या होती है, सर्कुलरली, सर्कुलर फॉर्म में अरेंज्ड होती है, ठीक है। उनका शेप कैसा होता है बेटा, सर्कुलर शेप की मसल्स होती है, इनको अपन क्या बोलते हैं, सर्कुलर मसल, ठीक है। तो अर्थवॉर्म का आपने मूवमेंट देखा होगा, कुछ इस टाइप से मूवमेंट करता जाता है अर्थवॉर्म, ठीक है। तो जो एनेलिडा होते हैं उनकी बॉडी में मूवमेंट के लिए दो टाइप की मसल्स प्रेजेंट होगी। एक मसल क्या होगी बेटा, जो कि लॉन्गिट्यूडनली प्रेजेंट होती है, ठीक है, मतलब बॉडी की लेंथ में प्रेजेंट होती है, ठीक है। और सेकंड मसल क्या होगी बेटा, वो सर्कुलर फॉर्म में अरेंज्ड होती है, ठीक है। तो इनकी बॉडी में दो टाइप की मसल्स होती है, सर्कुलर मसल्स होती है और क्या होती है, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती है। इन्हीं मसल्स की हेल्प से क्या होता है, एनालिडास में क्या होता है, मूवमेंट होता है, ठीक है। तो ये अगला पॉइंट हो गया फॉर मूवमेंट, फॉर लोकोमोशन। इनकी बॉडी में क्या होगी, दो टाइप की मसल्स होगी, सर्कुलर मसल होगी और कौन सी मसल होगी, लॉन्गिट्यूडनल मसल होगी। ये हो गया अगला पॉइंट। फिर बेटा नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला, जो एक्वेटिक एनालिडास होते हैं, मतलब ऐसे एनालिडास जो कि एक्वेटिक मतलब वाटर में पाए जाते हैं, उनमें क्या होगा बेटा, ध्यान दीजिए, Aquatic annelida possess lateral appendages, they are known as parapodia. Okay, ध्यान दो बेटा, ऐसे ऐसे एनालिडा जो कि एक्वेटिक होते हैं, मतलब पानी में पाए जाते हैं, उनकी बॉडी में क्या होगा, लेटरल अपेंडेजेस होंगे, है ना। आप सभी को पता है लेटरल वर्ड का मतलब क्या होगा बेटा। लेटरल वर्ड का मतलब ये होता है, ये बॉडी का बेटा मेन एक्सिस है, मेन एक्सिस से दूर की तरफ जो भी चीज़ होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, लेटरल। उसको अपन क्या बोलते हैं, लेटरल। ओके, तो जो एक्वेटिक एनालिडा होते हैं उनकी बॉडीज, उनके लेटरल साइड क्या होता है बेटा, इस टाइप से कुछ अपेंडेजेस पाए जाते हैं। इस टाइप से क्या होता है, कुछ अपेंडेजेस पाए जाते हैं। इन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं, लेटरल अपेंडेजेस। ठीक है, अब आप ही बताओ ये लेटरल अपेंडेजेस क्या काम में आएंगे, तैरने के काम में आएंगे। क्या काम में आएंगे, तैरने के काम में आएंगे। ओके, सो जो भी एक्वेटिक एनालिड्स होते हैं उनमें क्या होता है बेटा, लेटरल अपेंडेजेस पाए जाते हैं, जिनको हम क्या बोला, पैरापोडिया बोला। इन पैरापोडिया का फंक्शन क्या होता है, इनका फंक्शन होता है स्विमिंग का। ठीक है, मतलब कि जो एक्वेटिक एनालिडा होंगे उनमें स्विमिंग में हेल्प कौन करता है, parapodia. What are parapodia, they are lateral appendages. ठीक है, which help in swimming. And aquatic annelid का एग्जाम्पल क्या है बेटा, नेरिस। एक्वेटिक एनालिडा का एग्जाम्पल क्या है, नेरिस। ओके, तो ये हो गया। एंड नेक्स्ट पॉइंट, सबसे आखिरी वाला पॉइंट क्या है बेटा, कि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है ना। रिप्रोड्यूस करने का तरीका कौन सा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा क्या होता है, इनमें रिप्रोडक्शन होता है। सो एक बार आप देख लीजिए अदर पॉइंट्स। सबसे पहले अपन ने देखा था इनकी बॉडी में ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमने देखा था इनमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है। मेटामेरिज्म मतलब क्या होगा, इनकी बॉडी अलग अलग सेगमेंट से बनी होती है और इन सेगमेंट्स में क्या होगा, किसी भी ऑर्गन या टिश्यू का क्या होता है, रिपीटेशन होता है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, मेटामेरिज्म। अगला पॉइंट जो कि अपन ने देखा क्या, इनका नाम एनालिडा क्यों पड़ा, इनका नाम एनालिडा इसलिए पड़ा क्योंकि इनकी बॉडी जो रहेगी वो स्मॉल रिंग से बनी होती है, इसलिए इनको अपन ने क्या बोला, एनालिडा। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, लोकोमोशन के लिए क्या होगा इनमें, इनमें लोकोमोशन के लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती है और क्या होती है, सर्कुलर मसल्स प्रेजेंट होती है। देन नेक्स्ट पॉइंट अपन ने क्या देखा, जो एक्वाटिक एनालिडास होते हैं, मतलब कि जो पानी में पाए जाएंगे, उनमें क्या होगा, लेटरल अपेंडेजेस होते हैं, जिनको हम क्या बोल रहे हैं, जिनको हम बोलते हैं बेटा पैरापोडिया। और ये जो पैरापोडिया होते हैं वो किस फंक्शन के लिए होते हैं, they are for swimming purpose. Example क्या है बेटा इसका, नेरिस। नेरिस में क्या होता है, लेटरल अपेंडेज प्रेजेंट होते हैं। डायग्राम से समझिए इसको, ये देखो बेटा, ये एनसीईआरटी में डायग्राम दिया हुआ है नेरिस का। नेरिस में आपको दिख रहा है ये जो lateral side lateral side appendage present है, इन्हीं की बात हो रही थी। इन्हीं को अपन क्या बोलते हैं, they are called as parapodia. इन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं बेटा, पैरापोडिया बोल रहे हैं। ठीक है, आगे चलिए। तो ये होगी अपनी बेसिक पॉइंट्स एंड अदर जो दूसरे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट वो क्लियर। ठीक है, अब आगे आ जाओ बेटा, ये चार बातें जिनके ऊपर क्वेश्चन बनने के मैक्सिमम चांस होते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात, सर्कुलेटरी सिस्टम किस टाइप का होता है? इनमें सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होगा बेटा? क्लोज्ड टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब क्या होगा कि ब्लड जो है वो क्या होगा, ब्लड वेसल्स में फ्लो होता है, ठीक है। क्लोज्ड ट्यूब लाइक वेसल्स होती है, उन्हीं में ब्लड क्या होता है, फ्लो होता है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। जैसा कि ह्यूमंस में प्रेजेंट होता है, वैसे ही एनेलिडा जो होंगे उनमें भी कैसा होगा, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। Next point, excretion and osmoregulation. जिसे बेटा ह्यूमंस में एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन करने के लिए क्या होती है, किडनी होती है, वैसे ही जो एनेलिडास होते हैं उनमें एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन के लिए क्या होते हैं, नेफ्रिडियास प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं इस पॉइंट के ऊपर कि किस में नेफ्रिडिया प्रेजेंट होंगे, तो आंसर क्या आएगा, एनेलिडास में। अगले नंबर पे आ जाओ बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। दो टर्म है आपको पता होगी। एक टर्म है कि बेटा डायोशियस, सेक्सेस सेपरेट मतलब मेल अलग फीमेल अलग, इसको अपन क्या बोलते हैं, डायोशियस। मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें सेक्सेस सेपरेट होते हैं उनको अपन क्या बोलेंगे, डायोशियस। और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें मेल और फीमेल सेपरेट नहीं होते उनको अपन क्या बोलते हैं, मोनोशियस, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि आपको याद करना है, ध्यान दीजिए बेटा। जो नेरिस होता है वो कैसा होता है, डायोशियस होता है। नेरिस एक्वेटिक फॉर्म में अभी अपन ने देखा था, उसमें क्या होता है, पैरापोडिया होते हैं। तो जो नेरिस होगा वो कैसा होगा, डायोशियस होता है। जबकि जो अर्थवॉर्म एंड लीच है बेटा, ये कैसे होते हैं, मोनोशियस होते हैं। ये कैसे होते हैं, मोनोशियस होंगे, मतलब कि इसमें सेक्सेस सेपरेट नहीं होंगे, मेल और फीमेल दोनों एक ही बॉडी के अंदर होंगे, ठीक है। आगे आ जाओ बेटा, लास्ट पॉइंट नर्वस सिस्टम के बारे में। तो ध्यान दीजिए, जैसे कि ह्यूमंस में नर्वस सिस्टम, जैसे बेटा ह्यूमंस की हम बात करें तो ह्यूमन का नर्वस सिस्टम किससे मिलकर बना होगा, हमारा सिस्टम नर्वस सिस्टम जो होगा बेटा वो मिलकर बना होता है किससे, ब्रेन होता है हमारे नर्वस सिस्टम में। ब्रेन के अलावा और क्या होता है बेटा, ब्रेन होता है और स्पाइनल कॉर्ड होती है। Human nervous system is composed of brain and spinal cord. वैसे ही बेटा जो एनेलिडास होते हैं उनमें नर्वस सिस्टम के नाम पर क्या पाई जाती है, नर्व कॉर्ड पाई जाती है। जैसे हमारे अंदर स्पाइनल कॉर्ड होती है, कॉर्ड मतलब कैसा होगा, सॉलिड स्ट्रक्चर होगा। वैसे ही बेटा इनमें क्या होती है, नर्व कॉर्ड पाई जाती है, ठीक है। नर्व कॉर्ड के बारे में आपको याद रखना है, नर्व कॉर्ड की प्रॉपर्टीज याद रखना है आपको कि नर्व कॉर्ड कैसी होती है। आप बताओ हमारे स्पाइनल स्पाइनल कॉर्ड कैसी होती है, पीछे की तरफ होती है। पीछे का मतलब आपको पता है क्या, बैक साइड जो होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, डॉर्सल। आगे जो चेस्ट वाला हिस्सा उसको अपन क्या बोलते हैं, वेंट्रल। वैसे ही बेटा ध्यान दो, इनमें नर्वस सिस्टम के नाम पर क्या पाई जाती है, नर्व कॉर्ड पाई जाती है। नर्व कॉर्ड के बारे में दो बातें जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। पहला क्वेश्चन, नर्व कॉर्ड डायरेक्शन कहाँ पर होती है ये, nerve cord is present on ventral side. कहाँ पर होगी ये, वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट होगी। अगला बेटा, सिंगल होती है कि डबल होती है? जैसे हमारी बॉडी में स्पाइनल कॉर्ड क्या है बेटा, सिंगल है, लेकिन जो एनालिडस होते हैं उनमें नर्व कॉर्ड कैसी होगा बेटा, डबल। ओके, सो annelida में नर्वस सिस्टम क्या होगा, नर्व कॉर्ड से बना होगा। नर्व कॉर्ड कैसी होती है, वेंट्रल साइड होगी, और कैसी होगी बेटा, डबल होगी। कैसी होगी बेटा, डबल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। ये पहला पॉइंट हो गया। फिर आगे चलो, जैसे कि बेटा ह्यूमन नर्वस सिस्टम में ये क्या है, ब्रेन है। ये क्या है बेटा, स्पाइनल कॉर्ड है। आप सभी को पता है स्पाइनल कॉर्ड से क्या निकलते हैं, न्यूरॉन्स निकलते हैं। क्या निकलते हैं बेटा, न्यूरॉन्स निकलते हैं। और ये न्यूरॉन्स जाकर क्या करते हैं, कोई भी मसल वगैरह है, कोई भी मसल वगैरह है बेटा, उसको जाकर क्या करते हैं, ये कंट्रोल करते हैं। मतलब कि सिग्नल जो रहेंगे ब्रेन सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जाते हैं इन न्यूरॉन के थ्रू, और किसको कंट्रोल करते हैं, मसल्स वगैरह को कंट्रोल करते हैं। वैसे ही बेटा ध्यान दो, वैसे ही बेटा ध्यान दीजिए। और एक चीज़, और एक चीज़, न्यूरॉन जो रहेगा उसमें दो पार्ट्स होते हैं। न्यूरॉन में कितने पार्ट होते हैं, दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, ये वाला जो पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं, सेल बॉडी, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, सेल बॉडी। और बाकी वाला जो पार्ट है बेटा, ये जो पूरा पार्ट है, इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सॉन। इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सॉन, ठीक है। तो बेटा ध्यान दो, ये हो गया हमारा क्या, नर्वस सिस्टम। ये क्या होगा बेटा हमारा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है। और जैसे कि ये ह्यूमन बना रहा हूँ मैं, ठीक है, थोड़ा छोटा बन गया वो, उसको इग्नोर करना बेटा। ये हो गया हमारा नर्वस सिस्टम, ये मैंने बॉडी बना दी, ठीक है। तो ध्यान दो बेटा, सभी ध्यान देंगे बेटा। न्यूरॉन की जो सेल बॉडी होती है, न्यूरॉन की जो सेल बॉडी होती है, ये जो हाईलाइट कर रहा हूँ मैं इसको येलो कलर से, ये न्यूरॉन की जो सेल बॉडी होती है, तो अगर ये न्यूरॉन की सेल बॉडी बेटा नर्वस सिस्टम के बाहर होगी, ध्यान से सुनो, न्यूरॉन की सेल बॉडी अगर नर्वस सिस्टम के बाहर प्रेजेंट होगी तो उसको हम गैंग्लियन बोलते हैं, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन बोलते हैं। वाटर गैंग्लियन किसी ने पूछ लिया गैंग्लियन क्या होते हैं, गैंग्लियन कुछ नहीं है बेटा, न्यूरॉन की सेल बॉडी का कलेक्शन है, ठीक है। सेल बॉडी जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से बाहर की तरफ है, पेरीफेरी पर है, पेरीफेरी पर है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन बोलते हैं, ठीक है। तो अब आ जाओ दोबारा से, आप बोलेंगे सर यहाँ पर नर्वस सिस्टम के कंसेप्ट क्यों बता रहे हैं, कंसेप्ट इसलिए बता रहे हैं क्योंकि यहाँ पर गैंग्लियन वर्ड का यूज़ किया गया है। ध्यान दो फिर से बेटा, जो एनालिडा होता है उसमें नर्वस सिस्टम के नाम पर क्या होता है, नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। नर्व कॉर्ड अभी मैंने आपको बता दिया डायरेक्शन कैसी होगी, वेंट्रल साइड होती है और क्या होगी बेटा, ये डबल होती है, ओके। ये पहला पॉइंट हो गया। फिर बेटा ये जो नर्व कॉर्ड होती है इसी से क्या निकलते हैं, न्यूरॉन्स निकलते हैं। क्या निकलते हैं बेटा, न्यूरॉन्स निकलते हैं, ठीक है। और बेटा इन न्यूरॉन्स में क्या होता है, ये दिख रहा है आपको, ये क्या है बेटा, इनकी सेल बॉडी है। ये क्या है बेटा, इनकी सेल बॉडी है। चूंकि नर्वस सिस्टम से बाहर की तरफ है तो इनको अपन क्या बोल रहे हैं, गैंग्लियन। बेटा कैसे दिख रहा है आपको, ये दो दिख रहे हैं, दो मतलब क्या होंगे, पेयर्ड होते हैं, ठीक है। So paired ganglions are also present, ठीक है। तो फिर से एक बार ध्यान साथ में बोलिए, एनालिडा का जो नर्वस सिस्टम होगा उसमें क्या पाया जाता है, नर्व कॉर्ड पाई जाती है। नर्व कॉर्ड कैसी होगी बेटा, वेंट्रल साइड होती है और कैसी होती है, डबल होती है। इसके अलावा इसमें क्या प्रेजेंट होता है बेटा, गैंग्लियंस प्रेजेंट होंगे जो कि कैसे होता है, पेयर्ड होते हैं, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा, ventral nerve cord is present in, answer क्या जाएगा, एनालिडा।
The nerve cord of Annelida is, question आ गया सीधे कि एनालिडा की नर्व कॉर्ड कैसी होती है, तो चार ऑप्शन दे देंगे। डोर्सल होती है, सिंगल होती है, गलत हो गया। डोर्सल होती है, डबल होती है, गलत हो गया। वेंट्रल होती है, सिंगल होती है, गलत हो गया। वेंट्रल होती है, डबल होती है, सही है। और पूछ लिया नर्वस सिस्टम के नाम पर एनालिडा में क्या पाया जाता है, तो सिंपल सा आंसर है वेंट्रल डबल नर्व कॉर्ड होती है। इसके अलावा पेयर्ड गैंग्लियंस भी प्रेजेंट होते हैं। ओके, सो ये हो गया बेटा हमारे एनालिडा के पूरी बात है जो कि आपके ncert में दी हुई है। ठीक है बेटा, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं हम इसके। ठीक है, सो आइए हम कुछ क्वेश्चंस के बारे में देखते हैं। Phylum annelida के ऊपर जो क्वेश्चंस आए हैं वो बेटा क्या बोल रहा है, which of the following is not a characteristic of phylum Annelida, कि निम्नलिखित ऑप्शन में से कौन सा जो है Phylum annelida के बारे में करेक्ट नहीं है, नहीं है। ठीक है, सो पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, स्यूडोसिलोम। आप बताओ क्या एनालिडा स्यूडोसिलोम सिलोमेट होते हैं? नहीं, अभी हमने देखा वीडियो में एनालिडा कैसे होते हैं बेटा, सिलोमेट्स होते हैं, मतलब कि इनके अंदर ट्रू सिलोम पाई जाती है। तो option number A is correct. ठीक है, मतलब कि एनालिडा के बारे में कौन सी बात करेक्ट इनकरेक्ट है, तो क्या आएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि एनालिडा कैसे होते हैं, सिलोमेट होते हैं, और ये क्या बोल रहा है, स्यूडोसिलोमेट होते हैं। ओके, डायरेक्ट जो बातें आपने देखी उसी में से क्वेश्चन आ गया। अगला क्वेश्चन देख लो बेटा, which one of the following is matching pair of body feature and animal possessing it. बेटा ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आप, आपको दो पेयर्स दिए गए हैं बेटा, ठीक है, कैरेक्टर्स के, तो ये पूछा गया है कौन सा कैरेक्टर जो है करेक्टली मैच्ड है उसके करस्पॉन्डिंग एनिमल के साथ। बेटा पहला ऑप्शन देख लो, क्या है पहला option, ventral central nervous system, की जो नर्वस सिस्टम होगा मतलब कि नर्व कॉर्ड होगी वो वेंट्रली होती है। क्या है मैचिंग में, लीच। लीच किसका एग्जाम्पल है बेटा, एनालिडा का। तो आंसर क्या हो गया, सही हो गया। तो आंसर क्या आएगा बेटा अपना, ए आएगा। ओके, सो इसी के साथ हमारा वीडियो ख़त्म करते हैं। अगर आपको इसमें जो भी डाउट्स हो वो आप लोग मेरे को पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और अगला जो भी फाइलम आपको पढ़ना है या फिर जो भी टॉपिक्स आपको पढ़ना है जिसका आप लोग चाहते हैं कि हम लोग वीडियो बनाएं, तो उस वो आप वो भी टॉपिक आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, तो उसके ऊपर हम as early as possible video बनाने की कोशिश करेंगे। So thank you for watching my video, and अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।